नमस्कार, Saarthi Academy के YouTube चैनल पर आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम भारतीय इतिहास के प्राचीन भारत के हिस्से को टच करने का प्रयास करेंगे और आप लोग समझें इसको, पाषाण काल को। तो आज का जो हमारा टॉपिक है उसका नाम है पाषाण काल, स्टोन एज, पाषाण काल। ठीक है, भारत के इतिहास को समझने के लिए हमको थोड़ा सा अलग तरीके से देखना होगा। वैसे ये कंटेंट आपको हर कहीं पर मिल जाता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इसको अलग तरीके से समझने का हम प्रयत्न करेंगे। तो इतिहास में आप देखते हो कि इतिहास को डिवाइड कर रखा है और बहुत सारे इतिहासकारों ने, जैसे राष्ट्रवादी इतिहासकार हो गए, कैम्ब्रिज के हो गए, सबाल्टर्न ग्रुप के हो गए, ये सारे वर्ग सामने आते हैं और इतिहास को अलग-अलग भागों में डिवाइड करते हैं और उसी के हिसाब से हमको पढ़ना होता है। तो उनमें आप तीन चरण देखते हो, जिसमें एक प्राचीन भारत का इतिहास होता है और एक मध्यकालीन भारत का इतिहास होता है और एक आधुनिक भारत का इतिहास होता है। और उसके बाद में एक चौथा चरण भी स्टार्ट हुआ है जो आज़ादी के बाद का भारत है, वो भी आपको पढ़ना रहता है। हिस्ट्री में अपनी एक गत्यात्मकता होती है, अगर उसको क्रम से देखा जाए तो हिस्ट्री समझने में आसान हो जाती है। ये एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट वाला सब्जेक्ट है जिसको समझना पड़ता है। तो आइए देखते हैं हम। तो आप देखेंगे कि पहले क्या होता है, सबसे पहले पृथ्वी का इतिहास आता है कि हमारी पृथ्वी कब आती है, कैसे अस्तित्व में आती है, कौन-कौन से चरण उसके रहते हैं, किस हिसाब से महासागर नदियां अपना आकार ग्रहण करती है। तो ये पूरा एक फैक्टर आता है जो आप Geography की क्लास में पढ़ते हो। ठीक, जैसे ये पृथ्वी अस्तित्व में आ जाती है तो इस पर आप दूसरा चरण देखते हो मानव की उत्पत्ति का, कि मानव कैसे उत्पन्न होता है, किस हिसाब से मानव सूक्ष्म जीव से अपना बड़ा रूप आकार धारण करता है। उसके बाद में आप देखते हो कि धीरे-धीरे मानव कैसे, जैसे होमो इरेक्टस बनता है, निएंडरथल घाटी में जाता है, क्रोमैग्नन बनता है, उसके बाद में आप उसको देखते हो कि वो होमो सेपियंस की अवस्था में आता है। और जब मानव अपनी इन सारी अवस्थाओं में आ रहा होता है, उसके साथ-साथ मानव एक अवस्था या एक सभ्यता, एक संस्कृति में भी जीता है, जिसको आप कहते हो पाषाण युग। उसका पूरा एक युग होता है जिसको आप कहोगे पाषाण युग, स्टोन एज। और ये जो पाषाण युग है, इसको समझना है कि इसके स्थल कौन-कौन से हैं, कहाँ-कहाँ पर ये संस्कृति या इसके अवशेष आपको मिले हैं, तो इसको हमें समझना है। तो आप अगर भारत के मैप को ठीक से देखते हो तो भारत में पाषाण युग को देखना है हमको। तो भारत में आप देखोगे कि ये वाला जो हिमालय वाला, यहाँ से जो हिमालय वाला पार्ट है, या तो पाषाण यहाँ पर है या दक्कन के पठार में पाषाण है। तो पाषाण सभ्यता के लोग या तो यहाँ रहे होंगे या यहाँ रहे होंगे, दो ही स्थान हो सकता है, क्योंकि बीच में गंगा यमुना का दोआब है, तो यहाँ पाषाण नहीं है। तो यहाँ पर कुछ एक अगर स्थल मिल जाए तो मिल जाए, बाकी जनरली पाषाण युग के स्थल यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देंगे। तो आपको पढ़ते समय इस बात को ध्यान में रखना है कि पाषाणकालीन मानव का जो अस्तित्व है वो या तो इस एरिया में रहा है या हिमालय वाले क्षेत्र में रहा है, और अन्य स्थानों पर आपको इसका अस्तित्व दिखाई नहीं देगा। ठीक है, उसके बाद अगर हम देखने का प्रयत्न करें तो पाषाण के बाद क्या आता है?
तो पाषाण के बाद आप देखते हो कि एक तो पहले पूर्व पाषाण काल आता है, उसमें मानव आया ही है अस्तित्व में, उसको कुछ पता नहीं है, वो जनरली छोटे मोटे हाथों का हल्का फुल्का प्रयोग करता है, रीढ़ की हड्डी भी सीधी नहीं है और बड़े बड़े औजारों का प्रयोग करता है। उसके बाद वो मध्य पुरा पाषाण काल में आता है, उसके बाद वो उच्च पुरा पाषाण काल में आता है। तो इस समय मानव ज़्यादा विकास नहीं कर पाता है, सिर्फ एक शिकारी जीवन है उसका, जो पशु पक्षियों को मारता है और उसको खा जाता है। इनफैक्ट जावा और पिकिंग मानव तो इस प्रकार के लोग थे कि वो नरभक्षी भी थे, मानव मिलता तो मानव को भी खा जाते थे। ऐसी अवस्था में ये मानव इस समय चल रहा होता है। फिर आप देखेंगे कि जैसे ही मध्यकाल आएगा, यानी मध्य पाषाण काल आता है, तो इस पाषाण काल में मानव थोड़ा सा सभ्य होने का प्रयत्न करता है। होमो इरेक्टस प्राणी जो प्रणाली है वो इस समय आ जाती है, अर्थात मानव के जो रीढ़ की हड्डी है वो इस समय सीधी होनी स्टार्ट हो जाती है, तो वो थोड़ा सीधा खड़ा रहता है और औजार भी छोटे बनाता है। और उसके बाद आप देखते हो कि नवपाषाण काल आता है, इसमें मानव जो है होमोसेपियंस अर्थात आज का मानव अस्तित्व में आ जाता है। तो नवपाषाण काल को गोल्डन चाइल्ड कहते हैं, ये तो पाषाणिक क्रांति है, यानी ये एक बहुत बड़ा जीवन में परिवर्तन लाने वाली घटना है नवपाषाण काल। तो इस काल में आप क्या देखोगे कि मानव कृषि करना सीख जाता है, और जब वो कृषि करेगा तो इसके लिए उसको रुकना पड़ेगा, फसल बोई है तो काटने तक रुकेगा, वो रुकेगा तो उसको रहना पड़ेगा, रहेगा तो रहने के लिए वो घर बनाएगा, तो घरों का निर्माण होने लग गया है और बहुत सारे लोग रहेंगे तो घर से गांव बन जाएगा, तो ग्रामीण समुदाय का विकास नवपाषाण काल में होना स्टार्ट हो जाता है। तो अब आप देख रहे हैं कि किस हिसाब से जल से जीव बना एक सूक्ष्म जीव है जो धीरे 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 विकास करता हुआ आज की अवस्था में पहुंच चुका है, होमोसेपियंस, ठीक। और जो केवल शिकारी जीवन जीता था वो अब खाद्य संग्रहण का काम करने लगा है। अब वो मानव फसल बोता है, खेती करता है, रुकता है, घर बनाता है, जिससे गांवों का निर्माण होने लग गया है। तो ये ग्रामीण बस्तियां अस्तित्व में आने लग गई है, ठीक है। और जब ये गांव अपने स्तर पर विकास करेंगे तो यही गांव आगे चलकर नगर बन जाएंगे। तो आप इतिहास में एक बहुत बड़ी नगरीय क्रांति देखोगे जिसको हड़प्पा या सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से हम जानेंगे। तो देखिए, सिंधु घाटी जो सभ्यता है वो सभ्यता एक नगरीय सभ्यता है, वो सभ्यता एक व्यापारिक सभ्यता है, वो एक औद्योगिक सभ्यता है। इसका मतलब ये हुआ कि व्यापार वहीं हो सकता है जहाँ पर नदियाँ हैं। तो आप देखोगे कि इस वाले पार्ट में पूरे में आपको सिंधु घाटी सभ्यता दिखाई देगी। और सिंधु का जब पतन होता है यानी व्यापार का पतन हो जाता है तो यही नगर वापस गांवों में कन्वर्ट हो जाते हैं, नगरों से गांव बनने लग जाते हैं और जुकर जांगर जैसी संस्कृतियां यहाँ अस्तित्व में आती है। जैसे देखिए, हड़प्पा का एक स्थल है चहुंदड़ो, जो नगर था बहुत बड़ी व्यापारिक बस्ती थी, लेकिन बाद में जब इसका पतन हो रहा है तो यहाँ पर जुकर जांगर संस्कृति आ जाती है। ठीक ऐसे ही गंगा यमुना के दोआब में गेरिक मृदभांड संस्कृति आती है, पंजाब में पीली संस्कृति, लाल चमकीली संस्कृति। इस प्रकार से ये नगरीय सभ्यता फिर से ग्रामीण सभ्यता में बदल जाती है। तो ये क्रम चलता है और इन्हीं ग्रामीण बस्तियों के अवशेषों पर आप देखोगे कि ये जो सप्त सैंधव क्षेत्र का जो पूरा पार्ट है, यहाँ पर आप एक सभ्यता देखोगे, वैदिक सभ्यता अस्तित्व में आएगी, जहाँ वेदों का निर्माण होगा। यहाँ एक नवीन प्रणाली आप देखोगे, एक नया सिस्टम आप समझोगे कि किस प्रकार से वैदिक सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता है। यानी यहाँ पर जो राजा है वो भूमि का मालिक नहीं है, वो सिर्फ भूमि का रक्षक है। यहाँ पूरा सिस्टम जो चल रहा है वो सिर्फ राजा को नेता के रूप में स्वीकार करता है और जो सामान्य जनता है वो राजा को कुछ पैसे देती है, कुछ टैक्स देती है, जो बलि रूप में जाना जाता है, क्योंकि राजा भी इतना पावरफुल नहीं है। और इस चरण में आप एक दो चीज़ें और समझोगे और वो ये रहेगी कि वैदिक सभ्यता का जो पीरियड है उसमें जिसकी रचना होती है वो है वेद, यानी वेदों की रचना इस काल में हो रही है और वेदों की रचना हो रही है, यज्ञ भी हो रहा है, लेकिन ये वो समय है जिसमें धर्म नाम का कोई बड़ा बड़ा कोई परफेक्ट आईना आपके सामने नहीं है। यानी धर्म क्या है, कैसे मानना चाहिए, ये वाला सिस्टम इस समय नहीं है। इस समय यही लौकिक जीवन पर भरोसा किया जाता है, यानी कोई व्यक्ति है वो यज्ञ कर रहा है या किसी भी प्रकार का कोई काम कर रहा है तो उसकी भगवान से डिमांड क्या है? उसकी डिमांड है कि मुझे पुत्र चाहिए और गाय चाहिए, क्योंकि गाय विनिमय का माध्यम है। इस समय और कोई मांग नहीं हो रही है। लेकिन जैसे जैसे उत्तर वैदिक काल आएगा तो आप देखोगे कि ये पूरा सिस्टम जटिल बन जाएगा और ये ऐसा जटिल सिस्टम बनेगा कि यज्ञ अनिवार्य हो जाएंगे और यही लौकिक के स्थान पर पारलौकिक सुखों की बात होने लगेगी। यानी अब व्यक्ति चाहेगा कि मुझे मोक्ष मिले, सेल्वेशन मिले मुझे। आप मोक्ष की डिमांड कर रहे हो, इसका मतलब ये हुआ कि इस संसार में आपको कुछ प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम क्या हो सकती है और प्रॉब्लम ला, ला कौन रहा है? तो ये जाति व्यवस्था, ये वर्ण व्यवस्था, यही प्रॉब्लम ला रहे हैं। और आप जो ये बर्थ साइकिल है इससे मुक्त होना चाहते हो, आपको सेल्वेशन चाहिए। इस प्रकार का सिस्टम उत्तर वैदिक काल में आ जाता है। और ये जो चीज़ें उत्तर वैदिक काल में होती है, जिसको आप आडंबरपूर्ण चीज़ें कहते हो, इन चीज़ों को मानना जरूरी है। अगर आप नहीं मानोगे तो आपको मोक्ष नहीं मिलेगा। ये बहुत बड़ी दिक्कत है। तो होगा क्या, इसी चरण में आप देखोगे कि कुछ नए और सरल आसान धर्म अस्तित्व में आएंगे, जैसे जैन और बौद्ध। जैन और बौद्ध धर्म आते हैं। तो इसमें किसी भी प्रकार का इस प्रकार का आडंबर नहीं है। जैन में तो फिर भी आप देखते हो कि काया क्लेश पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है, लेकिन बौद्ध धर्म मध्यम मार्गी धर्म है, बहुत सरल धर्म है। तो ये जो हिंदू धर्म या ब्राह्मण धर्म में जो आडंबर उत्तर वैदिक काल में आया, उसी आडंबरों के चलते भारत में दो नए धर्मों का उदय हो जाता है, जिसे आप जैन और बौद्ध धर्म कहोगे। ठीक। और फिर जो ये भारत एकीकृत भारत है, ये सोलह खंडों में विभाजित होता है, जिसको आप भारतीय इतिहास में सोलह महाजनपदों के नाम से जानते हो।
जो जगह जगह पर अस्तित्व में रहते हैं। और इन्हीं सोलह महाजनपदों में से एक मगध ऐसा महाजनपद बनेगा जो भारतीय राजनीति में केंद्र का काम करेगा, सेंटर का काम करेगा, वो मगध महाजनपद के रूप में जाना जाएगा। इसी मगध में आप देखोगे कि छोटे-छोटे राजवंश आते जाएंगे और एक ऐसा राजवंश आएगा जिसे आप मौर्य साम्राज्य कहोगे, मौर्य एम्पायर कहोगे। और ये मौर्य एम्पायर एक बार पूरे भारत को एक कर देता है, पूरे भारत को उत्तर से दक्षिण तक। और ये काम करता है चंद्रगुप्त मौर्य। इस वजह से ये चंद्रगुप्त मौर्य भारतीय इतिहास में देश का पहला राष्ट्रीय सम्राट कहलाया। यानी आप क्या देख रहे हो, आपने ये देखा कि ये मानव अस्तित्व में आया है। इस मानव ने धीरे धीरे घर बनाना शुरू किया, भोजन खाद्य संग्रहण का काम किया, खेती की, गांव बसाए, ग्रामीण बस्तियां बस गई है। और इन्हीं बस्तियों के दम पर कालांतर में नगर बसा, जिसको आपने सिंधु घाटी सभ्यता कहा। सिंधु घाटी सभ्यता देश में पहली नगरीय सभ्यता है। और जब इन नगरों का पतन होता है तो देश फिर से ग्रामीण बस्तियों में आ जाता है। और ये जो ग्रामीण बस्तियां आ रही है अस्तित्व में, इन ग्रामीण बस्तियों में आप देखते हो कि जैसे चहुंदड़ो हो गई, ये सब नगरों के पतन से ग्रामीण बस्तियां आई है। यानी जो गांव बस रहे हैं इनसे पहले देश में नगर आ चुके हैं, शहर सिटी आ चुकी है, उद्योग आयात निर्यात जैसे सिस्टम इस समय आ चुके हैं, मोहरें आ चुकी है, लेकिन इसके बावजूद फिर से हम पतन की अवस्था में जाते हैं और ये हमारा गांव बन जाता है। और गांव से फिर नगर बना, और नगर से जनपद बना, और जनपद से महाजनपद बन गया, और महाजनपद से राष्ट्र बन गया। ये एक राष्ट्र की श्रृंखला है। तो हमने क्या देखा कि सिंधु तक तो नगर बना, वैदिक में फिर से क्या बन गया, गांव बन गया, गांव से फिर से नगर बना और बड़ा हो गया है। और फिर इस नगरों के टुकड़े होने लगे जो सोलह महाजनपदों के रूप में बिखर गए हैं, या यूं कह दीजिए जनपदों के रूप में बिखर गए हैं। फिर मान लीजिए कि ये ए नाम का कोई जनपद है, ये ए नाम का कोई जनपद है, ठीक, और ये बी नाम का कोई जनपद है। तो ए जनपद ने बी से झगड़ा किया और इसके इसका अधिग्रहण कर लिया, तो ए और बी दोनों की जगह मिल गई, तो ये एक और दो दोनों क्या बन गए, महाजनपद बन गए। ये जनपद ये जनपद दोनों मिले तो महाजनपद बन गए। ठीक उसी प्रकार से आप देखते हो कि जैसे ये ए नाम का कोई महाजनपद है और आगे ऐसे ही जमीन पड़ी है, और उत्तर वैदिक काल में लोहे का आविष्कार हो गया है, कुल्हाड़ी अस्तित्व में आ गई है, आग का आविष्कार हो चुका है जो कि जावा मानव कर चुका है इसका आविष्कार। तो आप देखोगे कि जंगलों को काटा जा रहा है, जंगलों को जलाया जा रहा है, और उनका ये जो ज़मीन है जो खाली पड़ी है इसका अधिग्रहण राज्य के अंदर कर लिया जाता है। तो ये जनपद क्या बन रहा है, महाजनपद बन जा रहा है। तो अब देखिए ये महाजनपद बना और इस महाजनपद ने इस पर अटैक कर दिया और इसका अधिग्रहण कर लिया, तो आप देखोगे कैसे एक साम्राज्य बनने जा रहा है। ठीक, और देश में जो बड़ा साम्राज्य बन रहा है, राष्ट्रीय साम्राज्य, वो पहली बार आप देखते हो कि मौर्य काल में ऐसा होता है।
ठीक इसी चरण में आप देखते हो कि मौर्य काल का जो समय है, इस समय पश्चिमोत्तर भारत से विदेशी आक्रमण स्टार्ट हो जाते हैं और यहाँ पर आप देखते हो कि शक, कुषाण, पहलव, यवन आदि बहुत सारे छोटे छोटे राजवंश यहाँ पर स्थापित हो जाते हैं मौर्यों के पतन के बाद। और पुष्यमित्र शुंग, जो शुंग वंश का राजा होता है, मनुस्मृति का कंप्लीट संकलन इसके काल में होता है, तो पुष्यमित्र शुंग एक बार इन यवनों को पराजित करने का प्रयत्न भी करता है, अश्वमेध यज्ञ भी करता है, परंतु ज़्यादा वो सफल नहीं हो पाता है और भारत फिर से छोटे छोटे राजवंशों में विख्यात हो जाता है। जो राष्ट्रीय सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य बना था उसका राष्ट्र अब टुकड़ों में विभाजित हो गया है और छोटे छोटे राजवंश यहाँ पर आने लगे हैं। फिर देश में एक बहुत बड़ा राजवंश वापस आएगा जिसको आप गुप्त साम्राज्य कहोगे। ये गुप्त साम्राज्य फिर से पूरे हिंदुस्तान पर अटैक कर देता है या पूरे हिंदुस्तान पर कब्जा कर लेता है, जिसमें समुद्रगुप्त का नाम बहुत बड़ा नाम आता है, जिसने दक्षिणाव्रत की नीतियां भी अपनाई है। चंद्रगुप्त सेकंड का बहुत बड़े लेवल पर नाम लिया जाता है, जिसने न केवल राजनीतिक स्थिति को आकार दिया बल्कि सांस्कृतिक स्थिति को भी बहुत बड़े लेवल पर आकार दिया, जिसमें आप देखते हो कि आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त और वराहमिहिर जैसे, अमर सिंह जैसे बहुत बड़े बड़े विद्वान इसके काल में रहे हैं। क्षपणक, शंकु, वेताल भट्ट, बहुत सारे विद्वान इसके काल में रहे हैं। तो भारत को एक सांस्कृतिक दिशा भी मिली है। लेकिन गुप्तों के पतन के बाद फिर देश की स्थिति गड़बड़ हो गई और आप देखते हो कि सातवीं से बारहवीं शताब्दी तक का जो काल है हिंदुस्तान का, वो अंधकारमय काल कहलाता है। और इसी समय आप देखते हो कि फिर पृथ्वीराज चौहान दिल्ली में राज करता है, गोरी अटैक करता वगैरह वगैरह। ये घटनाएं मध्यकाल की है, हमको इस ले में पढ़ना है। तो आज जिस मुद्दे को हम स्टार्ट कर रहे हैं उसका नाम पाषाण काल है, जिसको थोड़ा सा हम तरीके से देखेंगे। अभी तक एक क्रोनोलॉजी को देखा है हमने, ठीक। तो पाषाण काल को हम क्या देखेंगे, देखिए भारतीय इतिहास में जनरली पाषाण काल को नेग्लेक्ट कर दिया जाता है, जबकि इतिहास के बहुत बड़े कालखंड को लेकर चलता है। ये पाँच लाख बीसी पूर्व की ये व्यवस्था है, तो ये बहुत बड़ा कालखंड है पाषाण काल का, इसको नेग्लेक्ट करना नहीं चाहिए, क्योंकि इतिहास अपनी गति के साथ चलता है और गति के साथ हम समझेंगे तभी इतिहास हमको समझ में आएगा। तो देखिए पाषाण काल, इस पाषाण काल के हमने तीन विभाजन किए थे, जो एक तो है पूरा पाषाण काल, एक है मध्य पाषाण काल और एक है नव पाषाण काल। नव पाषाण काल। अब देखिए ये जो पूरा पाषाण काल है इसको हमने तीन भागों में डिवाइड कर दिया। तो जो पूरा पाषाण काल है इसमें हम देखेंगे कि पहला है पूरा पाषाण काल, ठीक, दूसरा है पूरा पाषाण मध्यकाल और तीसरा है उच्च पूरा पाषाण काल।
तो इसको आप उल्टा भी ले सकते हो कि मध्य पूरा पाषाण काल या पूरा पाषाण काल और उच्च पूरा पाषाण काल। ठीक है, अब हमको देखना है, देखिए पाँच लाख बीसी से लेकर के चालीस हजार बीसी तक तो केवल पूरा पाषाण काल ही चलता है, केवल पूरा पाषाण काल। और फिर आप देखते हो कि चालीस हजार बीसी से लेकर के और दस हजार बीसी तक चलता ये वाला काल, और दस से लेकर के आठ तक चलता उच्च पूरा पाषाण काल, और आठ से लेकर के छः तक चलता है ये वाला काल, और छः से आगे चलता है ये वाला काल। और उसके बाद आप देखते हो कि छठी शताब्दी के बाद में नवीन संस्कृतियां भारत में उदय हो जाती है और वो इतिहास का क्रम आगे से आगे चलता रहता है। तो ये आपको एक थोड़ा सा फॉर्मेट ध्यान में रखना है, और मेनली क्या ध्यान में रखना, इस इनमें वर्षों में ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। आप सिंपल समझिए कि पाँच लाख बीसी से लेकर के चालीस हज़ार बीसी तक जो काल है वो पूरा पाषाण काल है, ठीक। और 40 से लेकर 10 तक का काल है ये मध्य पाषाण है, और 10 से लेकर के 8 तक ये, 8 से 6 तक ये, 6 से आगे का ये वाला काल है। ये एक सामान्य इतिहास की जानकारी है। एक व्यक्ति है जिनका नाम गॉर्डन चाइल्ड है, उन्होंने जो विभाजन किया उसको भी आप देख लीजिए। उन्होंने कहा कि पाँच लाख बीसी से लेकर के पचास हजार बीसी तक का जो समय है वो तो पूरा पाषाण काल का है, ये गॉर्डन चाइल्ड का विश्लेषण है, ठीक। और पचास हजार बीसी से लेकर के चालीस हजार तक का जो समय चलेगा वो चलेगा मध्य पाषाण काल का या मध्य पूरा पाषाण काल का। और चालीस हजार से जो दस हजार तक का समय चलेगा वो समय किसका चल रहा है, उच्च पूरा पाषाण का। और दस हजार से आठ हजार का है जो मध्य पाषाण काल का है, और आठ से छः का जो समय है वो नव पाषाण काल का है। और इतिहास में गार्डन चाइल्ड के विश्लेषण को ठीक माना जाता है, तो आप इसी काल निर्धारण को ध्यान में रखें जो गार्डन चाइल्ड ने किया है, ठीक। अब हमको इसे पढ़ना है तो हम क्या पढ़ेंगे, पूरा पाषाण काल। तो पूरा पाषाण काल में हमने देखा कि तीन प्रकार के काल है, एक तो मेन पूरा पाषाण काल है, एक मध्य पूरा पाषाण काल है और एक उच्च पूरा पाषाण काल है। काल विभाजन हमने देख लिया है, उसको केवल समझना है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। अब देखिए, चूंकि मानव अस्तित्व में आया है और भोजन तो चाहिए उसे, क्या खाए, जीव जंतुओं को खाएगा। अब वो अगर जीव जंतुओं को खा रहा है, जीव जंतुओं को खा रहा है तो उसे जीवों को मारने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा, तो वो क्या करेगा? युग का नाम देखिए, पाषाण युग। पूरा पाषाण काल में हमने देख रहा देखा कि पूरा पाषाण काल जो है मानव इस समय अस्तित्व में आ रहा है और मानव को भोजन तो करना पड़ेगा, लेकिन भोजन क्या करेगा? युग का नाम है पाषाण युग, यानी भोजन के लिए उसके पास कोई चीज़ नहीं है।
या तो पशु पक्षियों को मारेगा, यानी कुल मिलाकर ये अपना जीवन शिकार पर जिएगा। लेकिन जानवरों को मारेगा किससे? पाषाण से, पत्थर से। लेकिन देखिए, पाषाण उसके सामने आया है, पत्थर उसके सामने आया है, तो वो मारेगा कैसे? वो पत्थर का किस टाइप से प्रयोग करता है, आप उसको समझने का प्रयत्न करें कि जैसे ये नदी जा रही है और नदी से कोई ये पत्थर आया है यहाँ पर, ये पूरा ये पत्थर है, इस पत्थर को आपने कहा पेबूल है, ये क्या है? पेबूल है। और इस पेबूल को जब पटका तो इसके ये किनारे अलग हो गए, किनारे अलग हो गए मतलब कोर, अंदर का जो भाग है वो कोर रह गया, किनारे टूट के अलग हो गए। तो इस कोर के प्रयोग से, यानी बीच वाला जो पत्थर है किनारों को छोड़ के, इस कोर के प्रयोग से मानव ने जानवरों को मारा और जानवरों को खाया। तो ये जो कोर का प्रयोग हो रहा है, इस वजह से ये पूरा पाषाण की जो संस्कृति है वो कोर संस्कृति के नाम से जानी जाती है, इसलिए हम इसे कोर संस्कृति भी कहते हैं। ठीक, फिर अगर हम मध्यकाल को देखते हैं, मध्य पूरा पाषाण काल को, तो आप देखोगे कि अब मानव थोड़ा सा समझने लगा है, तो अब वो क्या करता है कि ये कोर को तो छोड़ देता है और पत्थर को नीचे पटकने पर जो ये किनारे निकलते हैं, इन किनारों को कहते हैं फलक। इन फलक से अपने औजार बनाने लगता है, इसलिए हम इसे कहते हैं कि फलक संस्कृति है ये। ठीक, फिर आप देखते हो कि उच्च पूरा पाषाण काल, तो उच्च पूरा पाषाण काल में आप देखते हो कि ये जो फलक है इनको बहुत तीखा आकार दिया जाता, ब्लेड टाइप का, इस वजह से आप इसे ब्लेड संस्कृति भी कह सकते हो। तो इन जो पाषाण युग के या पूरा पाषाण युग के तीन चरण हमने देखे हैं, तीन स्टेप जो हमने देखे हैं, वो तीन अलग-अलग संस्कृतियों के नाम से जाने जाते हैं। और वो ये तीन संस्कृतियां क्या है? कहीं आप कह रहे हो कोर संस्कृति है, कहीं फलक संस्कृति है, कहीं ब्लेड संस्कृति है। तो इसको समझना है कि पहली बार मनुष्य देख रहा है कि ये कोई पत्थर है, इस पत्थर को पटका तो इसके किनारे अलग हो गए, तो ये बीच वाला भाग जो है वो कोर बन गया, और कोर से अगर औजार बन रहे हैं तो वो कोर संस्कृति कहला रही है। ठीक, दूसरी बार आप देखते हो कि मध्य पाषाण काल में मनुष्य थोड़ा समझने लगा है, छोटे जानवरों को मारने लगा है, छोटे औजार बनाने लगा है, इसलिए ये मनुष्य क्या कर रहा है कि कोर को छोड़ के किनारों का प्रयोग करता है औजारों के लिए, किनारों को फलक कहते हैं, इसलिए ये फलक संस्कृति के नाम से जाना जाता है। और तीसरा जो स्टेप आता है उसमें आप देखते हो कि ये मनुष्य ये जो फलक किनारे हैं उनको बहुत तिकोना आकार देता है, तो ये ब्लेड संस्कृति के नाम से जाना जाता है और संस्कृति ब्लेड संस्कृति बन जाती है। अब आपसे कोई पूछे कि कोर संस्कृति का संबंध किससे है, तो आप कहोगे पूरा पाषाण काल से है या निम्न पूरा पाषाण काल से है। फलक संस्कृति का संबंध किससे है, तो मध्य पूरा पाषाण काल से है। और ब्लेड संस्कृति का संबंध किससे है, तो उच्च पूरा पाषाण काल से है। और देखिए उच्च पूरा पाषाण काल तक हम जब पहुंचते हैं तो आज का जो मानव है होमोसेपियंस, वो भी अस्तित्व में आ जाता है। अर्थात मानव अब कुछ समझने लगा है, उसको पता चलने लगा है कि क्या करना है। रीढ़ की हड्डी एकदम सीधी है अब इसकी।
इसलिए खड़ा होकर औजार को पकड़ सकता है, वो झुकना नहीं पड़ता है उसको। तो इस समय थोड़ा विशेष परिवर्तन आएगा जिसको हम कल देखेंगे। आज आप इधर देखिए थोड़ा सा और। अब ये जो कोर है इससे मनुष्य कर क्या रहा है? सीधा पत्थर तो नहीं फेंकेगा, इसका कुछ बनाएगा। तो देखिए जैसे ये कोर है और कोर को अब वो काट रहा है और दोनों साइड से, एक साइड से काट कर दो बार धार देता है, तो ये चोपर कहलाता है। क्या कहलाता है? चोपर कहलाता है। और ये जो धार है ये इस साइड भी धार दी जा रही है और इस साइड भी धार दी जा रही है। जब इस टाइप की धार दी जाने लगे तो वो चॉपिंग कहलाता है। इस टाइप के इस समय क्या बन रहे हैं? औजार बन रहे हैं। तो चॉपर बन रहा है, चॉपिंग बन रहा है, किससे? कोर से। तो कोर संस्कृति को चापर चॉपिंग संस्कृति भी कहते हैं। ठीक, अब यहाँ देखते हो आप फलक से, तो फलक से क्या होता है? किनारे हैं, तो किनारों से क्या करेंगे? ये अर्ध चंद्राकार इस टाइप के औजार बनाएंगे, बहुत अजीब टाइप के बनाएंगे, तो इसे फलकाकार संस्कृति भी आप कहोगे। ठीक, और इस समय तो ब्लेड आकार के रहेंगे, तो ये दोनों ही स्टेप में आपको ब्लेड संस्कृति के नाम से जाने जाएंगे। तो ये पाषाण युग का एक बेसिक परिचय है जिसको हम कल कंटिन्यू करेंगे। आज हम इतना ही देखेंगे। आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद।